जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel MP academy में। दोस्तों, मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग मंत्रालय द्वारा एक GOOD news आई है, आप सभी के लिए बहुत बहुत खुशखबरी है वैकेंसी को लेकर। इस ये जो नोटिस है इसकी डेट देख लीजिए दोस्तों, ये भोपाल से आया हुआ है, वल्लभ भवन भोपाल से, दिनांक 2 सितंबर 2021, यानी कि आज की डेट का ये नोटिस है। इसका विषय है दोस्तों, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 27 परसेंट आरक्षण के संबंध में, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 27% आरक्षण के संबंध में पढ़ लेते हैं इस नोटिस को। मध्य प्रदेश लोक सेवा अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों एवं अन्य पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग को लोक सेवाओं एवं पदों में सीधी भर्ती के प्रक्रम में आरक्षण का प्रतिशत 14 से बढ़ाकर 27 किया गया है, जो कि दोस्तों ये 8 मार्च 2019 से प्रभावशील है, यानी कि जब कमलनाथ सरकार थी तब से ये प्रभावशील है। उक्त संशोधन अधिनियम 2019 में प्रावधानिक अन्य पिछड़े वर्ग के आरक्षण प्रतिशत 14 से बढ़ाकर 27% किए जाने को चुनौती दी जा दी जाकर माननीय उच्चतम न्यायालय जबलपुर में याचिकाएं दायर की गई हैं। फिर है दोस्तों, माननीय उच्च न्यायालय में पिछड़ा वर्ग के उक्त आरक्षण के संबंध में प्रचलित प्रकरणों में महाधिवक्ता के द्वारा 25 अगस्त 2021 को विधिक अभिमत दिया गया है कि जिसकी प्रति संलग्न है। उनके द्वारा इस विधिक अभिमत की कंडिका 5 में उल्लिखित प्रकरणों को छोड़कर शेष समस्त परीक्षाओं भर्तियों में पिछड़ा वर्ग के लिए 27% आरक्षण के प्रावधानों के अनुरूप कार्यवाही करने का स्पष्ट अभिमत दिया है और समस्त विभागों से अपेक्षा है कि वह महाधिवक्ता के उक्त विधिक अभिमत के अनुरूप परीक्षाओं भर्तियों की कार्यवाही करने का कष्ट करें। तो दोस्तों जो जो ये किसकी हमारे अधिवक्ता की महाधिवक्ता जो पुरुषेंद्र कौरव सर हैं, उनकी कंडिका 5 में उल्लिखित प्रकरणों को छोड़कर शेष समस्त भर परीक्षाओं भर्तियों में पिछड़ा वर्ग के लिए 27% आरक्षण के प्रावधानों के अनुरूप कार्यवाही करने का स्पष्ट अभिमत दिया गया है। तो इसमें कौन-कौन से एग्ज़ाम शामिल हैं दोस्तों? इसमें शामिल है नीट का एग्ज़ाम, इसमें नीट का एग्ज़ाम शामिल है, इसमें MPPSC का एग्ज़ाम शामिल है, MPPSC का, और तीसरा जो एग्ज़ाम है वो टीचर्स का दोस्तों, शिक्षकों की भर्ती। तो 27 परसेंट आरक्षण पर ओबीसी के लिए जो 27 परसेंट आरक्षण की मांग चल रही है, इसमें हाई कोर्ट में इसमें केस चल रहा है। तो इस केस से प्रभावित होने वाली सिर्फ 3 वैकेंसीज हैं, एक है नीट, दूसरी MPPSC और तीसरी है शिक्षकों की भर्ती दोस्तों। इसके अलावा इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि बाकी सभी जो व्यापम के एग्ज़ाम होते हैं और बाकी डिपार्टमेंटल जो एग्ज़ाम होते हैं, बाकी सारे के सारे कराए जाने का कष्ट करें। यह निकला हुआ है। मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से नोटिस आया है 2 सितंबर 2021 को कि समस्त विभागों से अपेक्षा है कि वह महाधिवक्ता के उक्त विधिक अभिमत यानी कि नीट, MPPSC और शिक्षकों की भर्ती को छोड़ करके सारी की सारी भर्ती प्रक्रियाओं की कार्यवाही करने का कष्ट करें। इसके बाद एक और खुशखबरी वाला नोटिस मैं आपको दिखा देता हूँ। जनसंपर्क यानी कि सीएम मध्य प्रदेश ने, सीएम मध्य प्रदेश की तरफ से आया था ये वाला ट्वीट किया था उन्होंने कि आने वाले कुछ ही महीनों में 1 लाख सरकारी भर्तियां की जाएंगी। घुमंतु और अर्धघुमंतु जातियों के आर्थिक सशक्तिकरण के लिए हम भर्ती परीक्षाओं में भाग लेने वाले बच्चों के रहने की व्यवस्था करने का प्रयास करेंगे। उनके लिए स्वरोजगार योजना भी बनाएंगे जिसके लोन का ब्याज मामा भरवाएगा, ऐसा सीएम साहब ने ट्वीट करके बताया था अपने अकाउंट में। देख सकते हैं ब्लू टिक लगा हुआ है और ये आया था जस्ट कल का आया है, कल का ट्वीट था ये। इस पे इन्होंने स्पष्ट बताया है सीएम सर ने कि 1 लाख भर्तियां की जाएंगी मध्य प्रदेश के अंतर्गत दोस्तों। और साथ ही आज का जो नोटिस आया है इसमें भी बता दिया गया है कि सारी की सारी भर्तियां आपको अटकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 3 भर्तियों को छोड़ करके सारी भर्ती प्रक्रियाएं शुरू की जाएंगी और उनका बेस रहेगा 27% आरक्षण, जो कि 8 मार्च 2019 से प्रभावशील है दोस्तों। तो देख सकते हैं बहुत ही good news है दोस्तों। अब लग जाइए पढ़ाई में, है ना, पेपर की तैयारी कीजिए एकदम। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।